नमस्कार। e-PG Pathshala में आपका स्वागत है। मैं डॉक्टर माला मिश्र दिल्ली विश्वविद्यालय में हिंदी एवं पत्रकारिता विभाग में एसोसिएट प्रोफेसर हूँ। आज हम प्रश्न पत्र मध्यकालीन कविता दो के अंतर्गत तुलसीदास कृत Ramcharitmanas के चयनित पाठ का अध्ययन करेंगे। इस पाठ के अध्ययन के उपरांत आप तुलसीदास के पदों में निहित उनके तत्कालीन समाज की स्थिति समझ सकेंगे, पदों में निहित भक्ति भाव का मर्म समझ सकेंगे, वर्णाश्रम के ह्रासोन्मुख चरित्र जान पाएँगे, विनय पत्रिका के पदों में वर्णित दास्य भाव की भक्ति से परिचित हो सकेंगे। गोस्वामी तुलसीदास भक्ति काल की राम भक्ति धारा के कवि ही नहीं, वरन पूरे साहित्य के महत्वपूर्ण कवि हैं। उनकी भक्ति पद्धति की सबसे बड़ी विशेषता सर्वांग पूर्णता है, जहाँ जीवन के किसी पक्ष की उपेक्षा नहीं दिखती, सारे पक्षों से उनका सामंजस्य है। तुलसी की कविता राम भक्ति से सिक्त तो है ही, वह हमें अपने समकालीन यथार्थ से भी परिचित कराती है। भक्ति भाव, आत्मनिवेदन और यथार्थ की अभिव्यक्ति पदों में सघनता से भरी हुई है। भाषा की दृष्टि से तुलसीदास ने ब्रज और अवधि दोनों में समान अधिकार से रचनाएँ की हैं। काव्य स्वरूप की दृष्टि से उन्होंने प्रबंध और मुक्तक दोनों तरह के काव्य रूपों का प्रयोग किया है। अलंकारों में अर्थालंकारों का प्रयोग शब्दालंकारों की तुलना में काफी अधिक है। छंदों में दोहा, चौपाई, पद, कुंडलिया, छप्पय, कवित्त और सवैया इत्यादि का प्रयोग उन्होंने प्रचुरता से किया है। इस पाठ में Ramcharitmanas के चुने हुए अंशों के विशेषणों से, विश्लेषण से उनके रचना कर्म को जानने की कोशिश करेंगे। वास्तव में तुलसीदास जी जनमानस के कवि हैं। उन्होंने जनता की आत्मा को बहुत ही गहराई से परखा और उसके हृदय की वेदना, उसकी आवश्यकताओं, उसकी ज़रूरतों और उसकी अपेक्षाओं के अनुसार Ramcharitmanas में विविध स्तरों पर बहुत ही सहज रूप में अभिव्यक्ति प्रदान की। उन्होंने हर प्रकार के भेदभाव को दूर करने के लिए बहुत ही सरल रूप में संदेश दिया। अगुनहि सगुनहि नहीं कछु भेदा।
उन्होंने अपनी इस पंक्ति के माध्यम से ये बताने की कोशिश की कि चाहे अगुण हो, चाहे सगुण हो, लेकिन ईश्वर एक है, उसमें किसी प्रकार का भी वैविध्य नहीं है। ईश्वर को जानने के लिए चाहे हम किसी भी मार्ग से ईश्वर तक पहुँचने की कोशिश करें, लेकिन वास्तव में साध्य एक है और उसको जानने के लिए अपनाए गए तरीकों की भिन्नता से उसमें कोई अंतर नहीं पड़ता। Ramcharitmanas ने Tulsi को एक लोक कवि के रूप में स्थापित करते हुए उन्हें एक विश्वजननी स्तर तक भी पहुंचाया और उन्हें विश्व कवि के विरुद्ध तक उनका प्राप्य प्रदान किया। Ramcharitmanas में जीवन की बहुत ही व्यवहारिक शिक्षाएँ प्राप्त होती हैं। जीवन के विभिन्न भावों, विभिन्न विचारों को तुलसीदास जी ने बहुत ही सरलता से अभिव्यक्त किया है। एक स्थान पर उन्होंने कहा है, जाके मन रही भावना जैसी, जाके मन रही भावना जैसी, प्रभु मूरत तिन देखी तैसी। अर्थात जिसके मन में जिसके प्रति जैसी भावना रहती है वो उसके अनुसार ही परिणाम प्राप्त करता है। यदि कोई किसी को अच्छी भावनाओं के रूप में अपने संबंध की स्वीकृति प्रदान करता है तो उसको प्रतिदान के रूप में वैसी ही अच्छी भावनाओं से सिक्त संबंध प्राप्त होता है। इसके अतिरिक्त उन्होंने एक स्थान पर कहा, जेहू के जेहू से सत्य सनेहू, जेहू के जेहू से सत्य सनेहू, सोते ही मिलही न कछु संदेहू। जिसका जिसके प्रति सच्चा स्नेह होता है वो उसको अवश्य ही प्राप्त होता है, इस विषय में कोई भी संदेह नहीं किया जा सकता। तुलसीदास जी वास्तव में लोकमन के चितेरे कवि हैं। उन्होंने लोगों की तत्कालीन ज़रूरतों, तत्कालीन समस्याओं पर भी बहुत ही गंभीरता से विचार किया है। वास्तव में Ramcharitmanas बहुत ही समृद्ध काव्य रचना है। इसको जीवन से संपृक्त रचना कहा जाना अनुचित ना होगा। Ramcharitmanas में जीवन के हर क्षेत्र के मानदंडों का वर्णन किया गया है। जीवन के प्रत्येक आदर्श को इसमें उन्होंने बहुत ही सरलता से अभिव्यक्त किया है। आदर्श परिवार, आदर्श समाज, आदर्श माता-पिता, आदर्श संतान, आदर्श राजा, आदर्श पत्नी, आदर्श प्रजा, हर किसी के लिए तुलसीदास जी ने एक अन्यतम उदाहरण प्रस्तुत किया है। वास्तव में अगर हम मूल्यांकन करना चाहें तो तुलसीदास जी के Ramcharitmanas उदात्तता, समन्वय और आदर्श की ही प्रतीक रचना है।
श्री राम के माध्यम से उन्होंने एक आदर्श पुत्र, एक आदर्श पति, एक व्रतपति, एक आदर्श राजा की छवि को रेखांकित किया है। सीता जी के माध्यम से उन्होंने एक आदर्श पत्नी, एक आदर्श बहू का दृष्टांत प्रस्तुत किया है। आदर्श राज्य की प्रजा कैसी होनी चाहिए, इसका उदाहरण हमें अयोध्या की प्रजा के विविध उदाहरणों से मिलता है। कुरीतियों, कुपरंपराओं का क्या परिणाम होता है, ये हमें रामकथा के विस्तृत पारायण से ज्ञात होता है। रावण जैसे दुराचारी जो पर स्त्री के प्रति कुदृष्टि रखते हैं, ऐसे व्यक्तियों का, ऐसे दुराचारियों का, ऐसी राक्षसी वृत्ति रखने वाले लोगों का क्या हश्र होता है, क्या दुष्परिणाम होता है, क्या क्या दुष्परिणाम उन्हें भुगतने पड़ते हैं और समाज के लिए वो कैसे एक कलंकवत होते हैं, इसका ज्ञान रावण के विषय में जानने से प्राप्त होता है। कुल मिलाकर अगर हम Ramcharitmanas का मूल्यांकन करना चाहें तो कहा जा सकता है कि Ramcharitmanas वास्तव में सहज जीवन से जुड़ी हुई एक सहज कथा को बहुत ही मार्मिक रूप से, बहुत ही भावोत्प्रेरक रूप से, बहुत ही सहज रूप से अभिव्यक्त करती है और नाना प्रकार की शिक्षाएं प्रदान करती हैं। अपनी इसी लोक संपृक्तता के कारण Ramcharitmanas संपूर्ण भारतीय परिवेश में, हर भारतीय समाज में बहुत ही लोकप्रिय है और अपनी इसी लोकप्रियता के कारण, इसी समाजोन्मुखता के कारण Ramcharitmanas जन जन का काव्य बन गई है। जन कवि के रूप में संपूर्ण विश्व में तुलसीदास जी ने एक अलग ही स्थान प्राप्त किया है। उनकी पहचान विश्वजनीन कवि के रूप में संपूर्ण विश्व में विख्यात है। केवल भावनाओं के ही चितेरे कवि के रूप में तुलसीदास जी हमें दिखाई नहीं देते, बल्कि बहुत ही अच्छे शिल्प का प्रयोग करते हुए नानाविध छंदों, अलंकारों के प्रयोग से Ramcharitmanas को एक विशिष्ट सौंदर्य प्रदान करने के कारण भी तुलसीदास जी हिंदी साहित्य के इतिहास में सदैव अन्यतम कवि के रूप में याद किए जाएंगे। तुलसीदास जी की विशेषज्ञता काव्य रूपों के स्तर पर भी विविध प्रकार के काव्य रूपों के प्रयोग में दिखाई देती है। उन्होंने काव्य रूपों में प्रबंध काव्य के अंतर्गत भी रचनाएं की हैं, तो उन्होंने मुक्त काव्य के रूप रचना की है। खंड काव्य के रूप में भी उनके द्वारा लेखन किया गया है। भाषाई स्तर पर उन्होंने जितनी कुशलता के साथ अवधी भाषा का प्रयोग किया है, उतनी ही विशेषज्ञता के साथ वे ब्रजभाषा का प्रयोग करते दिखाई देते हैं। तो चाहे भाषाई स्तर हो, चाहे काव्य रूप का स्तर हो, चाहे विषयों का स्तर हो, चाहे शिल्प का स्तर हो, चाहे छंदों का प्रयोग हो तो और चाहे अलंकारों का प्रयोग ही क्यों ना हो, हर स्तर पर शिल्पगत वैशिष्ट्य के साथ वे बहुत ही कुशलता से अपनी भावनाओं की अभिव्यक्ति करते हुए, समाज की अभिव्यक्ति करते हुए, सामाजिक ज़रूरतों का व्याख्यान करते हुए दिखाई देते हैं। भाषाई सक्षमता, भाषाई सहजता, लोक जीवन संपृक्तता उनकी भाषा की विशेषताएँ रही हैं और इन्हीं के साथ उन्होंने अपनी विशेषज्ञता और जनोन्मुखता को बहुत सहजता से अभिव्यक्त किया है। Ramcharitmanas के पद, Ramcharitmanas की रचनाएँ, Ramcharitmanas की चौपाइयाँ तुलसीदास जी के संपूर्ण काव्यात्मक जीवन की सबसे बड़ी उपलब्धि मानी जा सकती हैं। Ramcharitmanas तुलसीदास जी का सबसे श्रेष्ठ ग्रंथ माना गया है और तुलसीदास जी को भारतवर्ष के मध्यकालीन साहित्य का, भक्तिकालीन साहित्य का सर्वश्रेष्ठ कवि कहना भी उचित होगा। Ramcharitmanas तुलसीदास जी का अत्यंत प्रतिष्ठित महाकाव्य है। मानस का प्रारंभ संस्कृत में होता है। इसके उपरांत वे अवधी में रामकथा का वर्णन करते हैं और सबसे पहले सरस्वती और फिर श्री गणेश जी की वंदना करते हैं। Ramcharitmanas में सात कांड हैं: बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, सुंदर कांड, लंका कांड और उत्तरकांड। प्रस्तुत इकाई में बालकांड के कुछ अंशों का विश्लेषण किया गया है। आकार चारि लाख चौरासी, जाति जीव जनथल नभवासी, सिय राम मैं सब जग जानी, करहूँ प्रणाम जोरि जुग पानी। जानि कृपा कर किंकर मोहू, सब मिलि करहु छाड़ि छल छोहू, निज बुद्धि बल भरोस मोहि नाही, ताते विनय करऊँ सब पाही। करन चहूँ रघुपति गुण गाहा, लघुमति मोरी चरित अवगाहा, सूझ न एकऊ अंग उपाऊ, मनमति रंक मनोरथ राऊ। मति अति नीच ऊंच रुचि आछी, चहिए अमिय जग जुरहि न छाछी, छमि हई सज्जन मोरी ढिठाई, सुनि हई बाल वचन मन लाई।
सभी लोगों की वंदना करने के उपरांत तुलसीदास सामूहिक रूप से सारे संसार की सामूहिक रूप से वंदना करते हैं। यहाँ Tulsi की जानकारी और समझ का एहसास होता है। भारतीय परंपरा के अनुसार चौरासी लाख योनियों में चार प्रकार के जीव होते हैं। ये हैं स्वेदज, जो पसीने से उत्पन्न होते हैं, अंडज, जिनका जन्म अंडे से होता है, उद्भिज, जो जमीन से निकलकर ऊपर उठने वाले होते हैं, जरायुज, जो गर्भाशय से उत्पन्न होते हैं, और ये जीव जल, पृथ्वी और आकाश में रहते हैं। Tulsi ने एक चौपाई में इन सब का समाहार करते हुए लिखा है कि इन सबको मैं सिया राम में सब जग जानी सोचकर दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ। तुलसीदास अपने विवरण और वर्णन में कितने अधिक सावधान हैं कि वे ये कहना नहीं भूलते कि मैं दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ, सिर्फ प्रणाम नहीं करता। Tulsi के काव्य की सबसे बड़ी विशेषता है कि वे कोई अधूरी बात नहीं कहते, कोई भी बात उनसे छूटती नहीं है, सबको वे संपूर्णता में कहते हैं। अपने पाठकों को संबोधित करते हुए तुलसीदास जी आगे कहते हैं कि आप लोग पाठक वर्ग मुझे अपना दास जानकर मुझ पर कृपा करें। तुलसीदास जी के अनुसार उनके पाठक तक से कम समझदार नहीं हैं, उनके पाठक कम समझदार नहीं हैं। यदि ऐसा होता तो Tulsi भी कबीर की तरह उन्हें उपदेश देते। वे उपदेश नहीं दे रहे हैं, उनसे निवेदन कर रहे हैं, और यह मिथ्या विनय नहीं है। जो कृपा करने वाले हैं, अर्थात पाठक कृपा की खान हैं, अर्थात जो अपनी प्रकृति में कृपालु हैं। तुलसीदास यहाँ भी नहीं रुकते, वे फिर निवेदन करते हैं कि ऐसे लोग छल छोड़कर कृपा करें, छल के साथ कृपा ना करें, अर्थात कृपा का दिखावा बिल्कुल ना करें, सचमुच कृपा करें। यहाँ फिर Tulsi विनय प्रकट करते हैं कि मुझे अपनी बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, यदि भरोसा होता तो मुझे आपकी कृपा की जरूरत ही नहीं पड़ती, इस कारण मैं आपसे विनती करता हूँ। विनती करने का कारण बताना तुलसीदास जी कभी नहीं भूलते। दरअसल Tulsi कुछ भूलते ही नहीं हैं। ऐसी स्थिति में मैं श्री रघुपति श्री राम के गुणों का व्याख्यान करना चाहता हूँ, बखान करना चाहता हूँ, यह मेरी आकांक्षा है, चाहत है। तो प्रश्न उठने से पहले तुलसीदास जी बताते हैं कि मेरी बुद्धि अल्प है और श्री राम का चरित्र अथाह है। अथाह चरित्र का मैं मूल्यांकन करना तो दूर, उन्हें ठीक ठीक उपस्थित भी नहीं कर सकता। ऐसी स्थिति में मुझे उपाय का लेश मात्र भी समझ में नहीं आ रहा है।
मेरा मन और मेरी बुद्धि तो कंगाल हैं, परंतु मनोरथ अर्थात कामना राजा की तरह श्रेष्ठ है। Tulsi अपनी बात को स्पष्ट करते हुए आगे लोक जीवन का उदाहरण देते हैं और उसी बात को फिर से नए ढंग से नई उपमा के साथ कहते हैं, बुद्धि तो क्षुद्र है परंतु रुचि बहुत श्रेष्ठ है। ऐसा क्यों? चाहिए तो अमृत जो अमूल्य है और जगत में लगभग मुफ्त मिलने वाला है, वो ऐसी छाछ को भी जुटाने का सामर्थ्य नहीं रखते हैं। इसलिए आप सज्जन लोग मेरी ढिठाई को क्षमा करें और मेरे बाल वचनों को प्रेम पूर्वक सुनें। Tulsi किसी को कुछ भी कहने का मौका नहीं देना चाहते। जो कोई कह सकता है उन सब का प्रत्याख्यान वे करते जाते हैं। इसीलिए उन्होंने कहा है, राम भगति भूषित जिय जानी, सुनि हई सुजन सराही सुबानी। कभी न हो नहीं वचन प्रवीणु, सकल कला सब विद्या हीनु। आखर अर्थ अलंकृति नाना, छंद प्रबंध अनेक विधाना। भाव भेद रस भेद अपारा, कवित दोष गुण विविध प्रकारा। कवित विवेक एक नहीं मोरे, सत्य कहूँ लिखि कागद कोरे। भनिति मोरि सब गुण रहित, विश्व विदित गुण एक। सो विचार सुनिहहि सुमति, जिनके विमल विवेक, जिनके विमल विवेक। प्रस्तुत पंक्तियाँ तुलसीदास द्वारा रचित Ramcharitmanas के बालकांड से उद्धृत हैं। इसमें तुलसीदास जी अपनी कविता पर टिप्पणी कर रहे हैं। यह जो कथा मैं आप लोगों को सुना रहा हूँ, उस कथा को सज्जन भगवान राम की भक्ति से भूषित जानकर सुनेंगे और अपनी सुंदर वाणी से उसकी सराहना भी करेंगे। यह विश्वास कवि को है। साथ ही यह भी जो इस कथा की सराहना नहीं कर रहे हैं वे सज्जन नहीं हैं, ऐसा तुलसीदास जी कहते नहीं हैं। अर्थात वे ये कहना नहीं चाहते कि जो सराहना नहीं कर रहे हैं वो सज्जन नहीं हो सकते। परंतु इसका एक अर्थ यह भी निकलता है, Tulsi अपने विरोधियों को प्रकारांतर से राम विरोधी बता रहे हैं और राम विरोधियों को वो किसी भी प्रकार स्वीकार नहीं करते हैं। आगे तुलसीदास जी कहते हैं, मैं कवि नहीं हूँ, अर्थात वैसा समर्थ कवि नहीं हूँ जैसा कवि को होना चाहिए, या जैसे भारतीय परंपरा के महान कवि हो चुके हैं। यदि कोई कवि होगा तो वचन प्रवीण भी होगा। शायद मैं वैसा वचन प्रवीण नहीं हूँ। मैं मान लेता हूँ कि मैं समस्त कलाओं और समस्त विद्याओं से रहित हूँ। मैं नहीं जानता। यहाँ Tulsi भारतीय चिंतन में कलाओं और विद्याओं संबंधी ज्ञान की सुदीर्घ परंपरा का संकेत तो कर ही रहे हैं, साथ ही उनके समकक्ष अपनी श्रेष्ठता को कहीं ना कहीं अल्प सिद्ध करना चाहते हैं। इससे कहीं ना कहीं तुलसीदास जी की मानवीयता और उनके बड़प्पन का ज्ञान होता है। वे अपनी विशेषज्ञता को और अपनी विद्वत्ता को कहीं भी बहुत बड़ा चढ़ाकर प्रस्तुत नहीं करते हैं। भारत में काव्य शास्त्र का विकास हो चुका है। अनेक प्रकार के अक्षर, अर्थ और अलंकार हैं। छंद और प्रबंध के अनेक शास्त्रीय विधान हैं। यही नहीं, अनेक भाव और रस के भेद हैं। कविता के अनेक प्रकार के गुण दोष होते हैं। शास्त्रीय चिंतकों ने उन सब की व्याख्या कर रखी है। गहन गंभीर शास्त्र हैं, जिनसे मैं अपरिचित हूँ या अल्प परिचित हूँ। कविता के संबंध में कोई भी बात मुझे ना पता हो। आप मेरी कविताओं में अनेक शास्त्रीय दोष गिना सकते हैं। हो सकता है वे सब मेरी कविता के दोष हों। मैं तो एक ही, मैं तो एक ही बात विश्वास पूर्वक शपथ पूर्वक कह सकता हूँ कि मैं खाली पन्ने पर सिर्फ़ सत्य लिखता हूँ। मेरी कविता मिथ्या नहीं है, मेरी कविता सत्य है। संभव है मेरी रचना सब काव्य गुणों से रहित हो, उसमें हज़ार कमियाँ हों, परंतु उसमें एक विश्व सिद्ध गुण है। वह यह है कि लोग भली बुद्धि वाले हैं, कुटिल नहीं हैं, जिनका ज्ञान निर्मल है, अर्थात जिनके मन में कपट नहीं है, वे इसको ज़रूर सुनेंगे। इसके माध्यम से वास्तव में तुलसीदास जी ने यही कहना चाहा कि चाहे काव्य संबंधी बेशक कितने ही दोष उनकी रचनाओं में हों, लेकिन उनकी रचनाओं में निर्मलता नामक गुण जो है वो निश्चित रूप से मिलेगा और उसी निर्मलता के आधार पर वो अपनी रचना का मूल्यांकन करवाना चाहते हैं कि जिन लोगों की बुद्धि निर्मल है वे निश्चित रूप से उनकी रचनाओं का रसास्वादन करना चाहेंगे और उसको सराहेंगे भी। जो कपटी हैं वो उनकी इन रचनाओं में विद्यमान ईमानदारी और रसवत्ता को कभी नहीं समझ सकते। और जो सरल हृदय हैं, रसवान हैं, सरस हैं, सुविज्ञ हैं, वे निश्चित रूप से इसको सुनेंगे और उसको समझकर उसका रसास्वादन करेंगे। इस कविता में रघुपति राम का पवित्र नाम है, उनका स्मरण है, जिनमें पुराण और वेदों का सार है। यह नाम अर्थात स्वयं राम मंगल का विधान करने वाले हैं और अमंगल को हरने वाले हैं। इसी विषय में उन्होंने कहा भी है, मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। अर्थात वे सारे अनिष्टों को नष्ट करने वाले हैं। यही नहीं, जिन्हें स्वयं भगवान शिव पार्वती सहित।
जापा करते हैं, अर्थात राम का गुणगान किया करते हैं। शैवों और वैष्णवों के विवाद में ये पंक्तियाँ बहुत ही मूल्यवान हैं। आगे तुलसीदास जी कहते हैं कि यदि किसी महत्वपूर्ण कवि ने किसी अद्भुत कविता की रचना की हो, वह भी श्री राम के नाम के बिना तो वो कभी भी सुंदर नहीं हो सकती। इसको स्पष्ट करने के लिए उन्होंने उदाहरण दिया। चंद्रमा के समान सुंदर मुख वाली समस्त प्रकार के अलंकारों और साज सज्जा से सुसज्जित नारी भी बिना वस्त्रों के शोभा नहीं देती। इसलिए कविता की कथा महत्वपूर्ण होती है। राम के नाम के बिना कोई भी कथा महत्वपूर्ण नहीं हो सकती। और इसी तथ्य पर विचार करते हुए बार बार इस तथ्य को रेखांकित करते हुए तुलसीदास जी कहते हैं, मंगल करनी, कलिमल हरनी, Tulsi कथा रघुनाथ की, गति कूर कविता सरिता की, ज्यों सरती पावन पाथ की। प्रभु सुजस संगति भनिति भल हो ये सुजन मन लुभावनी। भव अंग भूति मसान की सुमिरत सुहावनी पावनी। प्रस्तुत पंक्तियाँ Ramcharitmanas के बालकांड से उद्धृत है। यहाँ महाकवि तुलसीदास जी कहते हैं कि राम की कथा कल्याण करने वाली, कलयुग के समस्त पापों को दूर करने वाली है। कविता भी सरिता की टेढ़ी तरह गति के बावजूद पवित्र जल वाली गंगा की गति के समान है। वह प्रभु के सुयश के साथ भली और मन को अच्छी लगने वाली हो सकती है। अब शमशान की राख तो अपवित्र ही मानी जाती है, परंतु उसी राख का लेप महादेव अपने शरीर में करते हैं तो वही शमशान की राख भी पवित्र हो जाती है। इस तरह कविता की कमियाँ भी राम के संपर्क में आने से पावन हो जाती हैं। महादेव के पावन अंग के साथ उनके अंगलेप मसान की राख का स्मरण करने में भी सुहावनी और पवित्र धारणा का बोध कराती है। यह तुलसीदास जी की नूतन कल्पना है, जिसको उन्होंने व्यवहारिक रूप प्रदान किया है। तुलसीदास मान लेते हैं कि उनसे कविता करते नहीं बना, उनकी गति टेढ़ी हो गई। मेरी कविता मसान की राख है, इसलिए भयावनी और अपावनी है, इसका अपना ही दोष है। किंतु फिर भी क्योंकि ये राम कथा के यश से संपृक्त है, परिपूर्ण है, उससे भरी हुई है, ओतप्रोत है, इसीलिए सृजन मन भावनी है और राम यश गायन से परिपूर्ण होने के कारण मेरे शब्दों में चिंताकर्षण एवं अर्थ माधुर्य संपन्न है। फलस्वरूप यहाँ दोष तुच्छ हो जाता है, अर्थात राम के प्रभाव से समस्त दोषों का समस्त तापों का समाहार हो जाता है, समाधान हो जाता है और सुहावनी पावनी होकर कविता अलंकृत भी हो जाती है। और यह सब राम की कृपा के कारण ही है, राम के नाम के प्रभाव के कारण ही है। प्रकारांतर में Tulsi कहते हैं कि कविता का कथ्य उसके सौंदर्य को बढ़ा देता है, अर्थात कविता के कथ्य में मूल रूप से कहीं ना कहीं श्री राम का कथ्य उपस्थित है और उसी के कारण संपूर्ण Ramcharitmanas के सौंदर्य में द्विगुणित होकर शोभा उपस्थित होती है। प्रिय लागे ही अति सबहि मम भनति राम जस संग, दारु विचारु की करई को बंदिय मलय प्रसंग। श्याम सुरभि पय विसद अति गुनद करहि सब पान, गिरा ग्राम्य सिय राम जस गावहि सुनहि सुजान। मणि मानिक मुक्ता छवि जैसी, अहि गिरि गज सिर सोह न तैसी। नृप क्रीट तरुणी तनु पाई, लहहि सकल शोभा अधिकाई। तैसे सुकवि कवित बुध कहहि, उपजई अनत अनत छवि लहहि। भगति हेतु विधि भवन बिहाई, सुमिरत सारद आवति धाई। तुलसीदास इसलिए कहते हैं कि संभव है कि मेरी कविता उतनी अच्छी ना हो, अलग से उसमें कोई सौंदर्य ना हो, साधारण पंक्तियां लगती हों, परंतु उसमें राम के यश का गान किया गया है। राम कथा कहने के कारण सभी को यह अच्छी लगेगी। यहाँ Tulsi ने एक सौंदर्य शास्त्रीय प्रश्न उठा दिया है कि कविता का कथ्य और कविता की रचना का कौशल दो अलग-अलग चीज़ें हैं, इन दोनों को अलग करके देखना आवश्यक है। यदि विषय अच्छा है, श्रेष्ठ है, तो कारण कौशल के अभाव के बावजूद कविता सुंदर हो सकती है, वरेण्य हो सकती है। अर्थात यहाँ बाह्य शिल्प के स्थान पर Tulsi ने आंतरिक गुणों से संपृक्त होना किसी भी काव्य रचना के लिए आवश्यक माना है और उसका खुलकर खुले हृदय से उन्होंने समर्थन भी किया है। अपने मत के समर्थन में तुलसीदास उदाहरण देना बिल्कुल नहीं भूलते हैं। उदाहरण इतना सटीक देते हैं कि आप उनके तर्क से सहमत होने के लिए मजबूर हो जाते हैं। उदाहरण देते हैं कि मलय पर्वत के साथ रहने के कारण काष्ठ भी अर्थात चंदन भी पूजनीय हो जाता है और तब कोई भी काठ की तुच्छता या महत्वहीनता को नहीं देखता। वैसे ही श्री राम के यश के साथ होने के कारण ही मेरी कविता भी सबको अच्छी लगेगी। यह विश्वास और आग्रह कवि का नितांत अपना है, निजी है। साथ ही यह भी कि यदि आपको राम के।
गुण के बावजूद यह कविता अच्छी नहीं लग रही है तो आप कहीं ना कहीं श्री राम के विरोधियों की श्रेणियों में ही परिगणित करने योग्य हैं। और जो श्री राम का विरोधी है, उसे कभी भी शेष चीज़ों का अवगाहन अच्छा नहीं लगेगा। अर्थात अगर आपको Ramcharitmanas में कहीं कोई कमी नज़र आती है और श्री राम के चरित्र के साथ आप तदाकार नहीं हो पाते हैं तो यह नितांत राम विरोधी होने का गुण है और इसी कारण से आप कहीं ना कहीं भाव विभोर नहीं हो पा रहे हैं तो यह आपकी ही कुटिलता और आपकी ही कृपणता का दोष है। इस बात के लिए श्री तुलसीदास जी ने संकेत किया है और वो राम के साथ रसवत्ता को बहुत ही महत्वपूर्ण मानते हैं कि अगर कोई श्री राम से तदाकार हो जाता है, श्री राम के गुणों में अवगाहन करने लगता है, तो उसे बाह्य अवगुण कभी नज़र नहीं आएंगे और वो श्री राम की कथा के रस में इतना निमग्न हो जाएगा कि वो पूरी तरीके से उसके साथ ही अपने आप को बहा ले जाएगा और उससे असंपृक्त नहीं रह पाएगा। तो इसीलिए श्री राम की महत्ता को उन्होंने Ramcharitmanas में उद्घाटित करते हुए श्री राम के साथ तदाकार होने पर बहुत अधिक बल दिया है। इसी बात को आगे बढ़ाते हुए श्री तुलसीदास जी कहते हैं कि काली गाय का दूध भी सफ़ेद ही होता है, अर्थात बाह्य वेशभूषा चाहे कैसे भी हो, मन अगर अच्छा है तो उससे सारवान चीज़ें जो हैं वही उत्पन्न हुआ करती हैं। अर्थात गाय चाहे काली हो अथवा सफ़ेद, गाय गाय है और गाय का उपयोग इसी में है कि उससे प्राप्त होने वाला जो दूध है उसका रंग सफ़ेद ही है, उसके गुण समान ही हैं। हम इस पर विचार नहीं कर सकते, हम विचार करके दूध की ही गुणवत्ता पर बात कर सकते हैं, उसे हम सब प्रकार से प्रेम पूर्वक ही पीते हैं। इसी तरह यदि ग्राम्य भाषा में सीता और राम के गुण गाए जाते हैं तब भी लोग प्रेम पूर्वक ही सुनते हैं, क्योंकि वहाँ महत्व भाषा का नहीं, वस्तुतः साध्य का है। जिसके गुणों का व्याख्यान हो रहा है वे श्री राम और सीता हैं। उनके उन आदर्श चरित्रों के कारण ही लोग प्रेम पूर्वक और बहुत ही ध्यान पूर्वक, बहुत ही श्रद्धा पूर्वक उनका गुणगान सुनते हैं, उनकी गाथा सुनते हैं और उसमें रसमग्न होते हैं। तुलसीदास संस्कृत भाषा में न लिखने का कारण समझाते हैं। वे संस्कृत के परम विद्वान थे। वे चाहते तो संस्कृत भाषा में Ramcharitmanas की काव्य रचना कर सकते थे, लेकिन क्योंकि वे चाहते थे कि संपूर्ण जन को, जन के मानस को, जन की भावनाओं को अभिव्यक्ति प्रदान करें, इसलिए जन को साथ लेकर चलने के लिए और जन की अभिव्यक्ति जन भाषा में करने के लिए ही उन्होंने राम कथा को अवधी भाषा में व्यक्त करने का काम किया। उस युग में कई लोगों का यह आरोप था कि रामकथा को देववाणी संस्कृत में लिखा जाना चाहिए था।
Tulsi को संस्कृत आती थी और वे उसके परम विद्वान भी थे, फिर भी उन्होंने अवधि में रामकथा लिखी। Tulsi बहुत मर्यादाशील कवि हैं, वे संस्कृत का विरोध नहीं करते। कबीर की तरह संस्कृत को कूपजल नहीं कहते, वरन अपनी पूरी उदारता के साथ ग्राम्य भाषा के भी समर्थन में खड़े रहते हैं और ग्राम्य भाषा के समर्थन में कोई तर्क नहीं देते, बल्कि उसका प्रयोग करते हैं। वे सिर्फ कहने पर नहीं, करने पर विश्वास करते हैं। Tulsi की कथनी और करनी में दोनों में हर प्रकार से हमें सामंजस्य दिखाई देता है। वे सभ्य जनों के इस आरोप का बहुत ही सहजता से स्वीकरण करते हैं कि अवधि ग्राम्य भाषा है। इस पर भी वे कहते हैं कि इस विषय पर तो बहस ही नहीं होनी चाहिए कि Ramcharitmanas की भाषा कौन सी है। कोई भी हो, गुणीजनों को राम और सीता के गुणीजनों को राम और सीता के यश पर ध्यान देना चाहिए। गाय काली है अथवा सफेद, अभिव्यक्ति संस्कृत भाषा में हुई है अथवा अवधि भाषा में, प्रयोग मानक भाषा का किया गया है अथवा लोक भाषा का, वह वास्तविक मुद्दा नहीं है। मुद्दा यही है कि वास्तव में जो कथ्य है, जो साध्य है, वो क्या है और कितना महत्वपूर्ण है, कितना सारवान है। और यहाँ सबसे महत्वपूर्ण विषय यही है कि श्री राम जो आदर्श और मर्यादा के प्रतीक हैं, उनका संपूर्ण जीवन चरित्र वास्तव में शिक्षाप्रद है और उस शिक्षाप्रद चरित्र को किसी भी भाषा में चाहे क्यों अभिव्यक्त ना किया गया हो, वह अपने आप में बहुत ही सारवान है, बहुत ही उपादेय है, बहुत ही शिक्षाप्रद है। उसका अभिव्यक्त होना, उसका प्रकाशन ही अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है। इस दृष्टि से श्री राम और सीता के आदर्श और मर्यादाशील मर्यादित चरित्र का गुणगान होने के कारण, यशगान होने के कारण Ramcharitmanas वास्तव में श्रेष्ठ काव्य है और इसी दृष्टि से उसका अवलोकन, अवगाहन और रसास्वादन होना चाहिए। आगे तुलसीदास कविता की प्रकृति पर बहुत गंभीरतापूर्वक विचार करते हैं। मणि, माणिक और मोती बहुत सुंदर होते हैं। ये सुंदर चीजें सांप के पास या पर्वत पर भी या हाथी के मस्तक पर भी होने के बावजूद शोभा नहीं प्राप्त करती। यदि यही चीजें राजा के मुकुट पर रहें या कोई युवा स्त्री अपने शरीर पर धारण करे तो इनकी सुंदरता अन्यथा बन पड़ती है। इस प्रकार इस वक्तव्य के आधार पर तुलसीदास जी कहते हैं, किसी अच्छी कवि की कविता में भी अच्छाई उत्पन्न कहीं और से नहीं होती है, वो शोभा वास्तव में उसके भीतर से ही पैदा होती है। बुद्धिमान लोग ऐसा ही करते हैं। रचना कवि करता है, आस्वादन सहृदय करता है और इसी समझ के कारण सरस्वती ब्रह्मलोक छोड़कर आ जाती हैं। अर्थात कवि पर सरस्वती की जब कृपा होती है तब कविता की रचना होती है।
और कविता शेष रचना बन जाती है। देखी विपुल विकल वैदेही, निमिष विहाल कलप समते ही त्रिषित वारि बिनु जो तनु त्यागा, मुए करें का सुधा तड़ागा, का वर्षा सब कृषि सुखाने, सब चुके पुनि का पछिताने, अस जिय जान जानकी देखी, प्रभु पुल के लखी प्रीति विदेशी, गुरु ही प्रणाम मनहि मन कीना, अति लाघव उठाई धनु लीना। दस के उदामनी जिमि जब लयऊ, पुनि नभ धनु मंडल सम भयऊ। उपरोक्त चौपाइयों के माध्यम से वास्तव में लोक कवि, लोकमानस के कवि तुलसीदास जी जीवन की व्यवहारिक शिक्षा देने का प्रयास करते हैं और बताने की कोशिश करते हैं। एक बहुत ही सुंदर उन्होंने उक्ति कही है कि का बरसा जब कृषि सुखाने, उस वर्षा का कोई लाभ नहीं जब कृषि ही सूख जाए। अर्थात समय पर जब कोई कार्य नहीं होता है, समय व्यतीत हो जाने के बाद पछतावा करने के अतिरिक्त कुछ भी शेष नहीं रहता, क्योंकि उस अवसर का कोई महत्व ही नहीं रहता और चीज़ें समाप्त प्राय हो चुकी होती हैं। इस तरीके के व्यवहारिक उदाहरणों से तुलसी की बहुत ही सूक्ष्म दृष्टि का ज्ञान होता है कि जीवन की छोटी छोटी चीज़ों के प्रति उनके मन में कितनी गहरी समझ है। प्रस्तुत प्रकरण बालकांड का है। सीता का स्वयंवर चल रहा है। सीता के पिता जनक ने स्वयंवर में यह शर्त रखी थी कि जो कोई शिव के धनुष को तोड़ेगा, उस महाबलशाली राजा से सीता का विवाह संपन्न करा दिया जाएगा। स्वयंवर में अनेक बलशाली राजा महाराजा आए हुए थे। जनक का पूरा परिवार और नगर के गणमान्य व्यक्ति उनको देखने के लिए आए हुए थे। सब में यह जानने की उत्सुकता थी कि शिव के धनुष को कौन वीर पुरुष तोड़ेगा और कौन होगा सीता का पति। इन सब के साथ सीता जी भी बैठी हुई थी। वे भी देख रही थी। सब लोग उत्सुकता पूर्वक एक एक गतिविधि पर नजर रखे हुए थे, परंतु सीता क्या देख रही हैं, क्या महसूस कर रही हैं? विवाह तो उनका होना है, उनके भविष्य का निर्णय होने वाला है, ऐसा भविष्य जिसका अभी कुछ अता पता नहीं है। वे ऐसे में क्या संभावनाएं व्यक्त कर रही हैं? तुलसीदास कवि दृष्टि से उसे भी देखते हैं। सीता क्या देख रही हैं, उस देखने के क्षण को भी उन्होंने बहुत ही सुंदर तरीके से अभिव्यक्त किया है। शिव धनुष का टूटना तो दूर, उसे कोई हिला भी नहीं पा रहा है। कम से कम उठाने का सामर्थ्य तो किसी में हो। यह क्या हो रहा है? इस परिस्थिति को, ऐसी असमंजसपूर्ण परिस्थिति को देखकर सीता बहुत विह्वल हैं, बेचैन हैं, चिंतातुर हैं। विकलता का मूल कारण यह है कि उन्हें यही समझ में आ रहा है कि स्वयंवर में जो कुछ भी हो रहा है वह बिल्कुल अपरिकल्पनीय है।
और आगे क्या होने वाला है, भविष्य की चिंता इस विकलता का मूल कारण है और उसके लिए एक एक क्षण बिताना मुश्किल हो रहा है। एक स्त्री मन की, स्त्री के भविष्य की चिंता को उन्होंने बहुत ही सहज रूप में अभिव्यक्त किया है। एक एक क्षण एक एक काल के समान लग रहा है, बहुत मुश्किल से समय कट रहा है। चिंतातुर समय हमेशा सुदीर्घ होकर सामने प्रकट हुआ करता है। जीवन की सच्चाई को बहुत ही सहज तरीके से श्री तुलसीदास जी ने उकेरा है। महाकवि तुलसीदास जी ने सीता जी की विकलता को इस प्रकार से अभिव्यक्त किया है कि जैसे इस विकलता के कारण उनके जीवन में मृत्यु का क्षण भी कभी भी उपस्थित हो सकता है। सीता की इस पीड़ा को तुलसीदास जी ने अप्रस्तुत विधान के द्वारा बहुत खूबसूरती से समझाया है। यदि कोई प्यासा व्यक्ति प्यास के कारण मर जाए तो मरने के बाद भी उसे अमृत का तालाब मिल जाने पर क्या फ़ायदा, यह पीड़ा प्राणघातक है। और यदि इसी में किसी का जीवन चला जाए और फिर धनुष टूटे तो शिव धनुष के टूटने का कोई फ़ायदा नहीं और उसके जीवन पर उसका कोई प्रभाव परिलक्षित नहीं हो सकता। यह फिर तुलसीदास जी जीवन के यथार्थ का वर्णन करने लगते हैं कि जब खेत ही सूख जाए तो उसके बाद वर्षा होने का क्या फ़ायदा, यदि समय ही बीत जाए तो उसके बाद पछतावा करने का कोई फ़ायदा नहीं। इसलिए समय रहते ही अवसर का सदुपयोग किया जाना चाहिए, सही समय पर सही काम होना चाहिए। ऐसा सोचकर श्री राम ने सीता की तरफ देखा और देखा कि जानकी के मन में प्रेम का भाव है और वे उसी समय उपस्थित हुए। उन्होंने अपने गुरु को मन ही मन प्रणाम किया और बिना किसी प्रयास के आराम से धनुष को उठा लिया। अब तक तो कोई धनुष को अपनी जगह से हिलाने में भी समर्थ नहीं हो पा रहा था। धनुष आकाश की बिजली की तरह चमका और नभ में मंडलाकार हो गया। यह ठीक शिव धनुष के टूटने से पूर्व का प्रसंग है और इस दृश्य ने कहीं न कहीं श्री राम के चरित्र की शक्ति को अभिव्यक्त किया है। इस प्रकार कवितावली के उत्तरकांड से जुड़े पद में तत्कालीन समाज व्यवस्था, वर्णाश्रम धर्म के पतन पर भी चिंता व्यक्त की गई है। विनय पत्रिका के पद राम के चरणों में समर्पित भक्ति का सुंदर और सरस उदाहरण है, जो पत्र शैली में है। Ramcharitmanas के दोहे और चौपाई विविध कांडों में प्रसंगवश लिए गए हैं, जो Tulsi के भावों और विचारों का उत्कृष्ट उदाहरण है। कवितावली के उत्तरकांड में तत्कालीन समाज व्यवस्था की अराजकता का वर्णन है। तत्कालीन समाज में किस प्रकार से अव्यवस्था विन्यस्त थी।
वैसे इतिहास के ग्रंथों में हमें उस समय की सामाजिक, राजनीतिक परिस्थितियों का अंकन मिल जाता है, लेकिन इन परिस्थितियों का मानव समुदाय पर क्या असर पड़ रहा था, इसका मार्मिक अंकन हमें Tulsi की काव्यात्मक रचना कवितावली के उत्तरकांड में सजीव मिलता है। Ramcharitmanas मनुष्य के जीवन संघर्ष की सबल गाथा है। मनुष्य और समाज के अंतः संबंधों के समस्त पदों का जितना सूक्ष्मतापूर्वक महाकवि तुलसीदास जी ने Ramcharitmanas में अंकन किया है, ऐसा सूक्ष्म अंकन, ऐसा सबल अंकन, ऐसा सशक्त प्रकाशन अन्यत्र दुर्लभ है। और अपनी इसी अन्यता में और अपनी इसी विशिष्टता में सामंजस्य की रचना, समन्वय के प्रतीक Ramcharitmanas को लोक कवि, विश्व कवि तुलसीदास की शेष रचना के रूप में स्वीकार किया जा सकता है और इसी रूप में इसका अवगाहन सदैव प्रासंगिक रहेगा। धन्यवाद।